नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ONLINE ADDA For STUDY channel पे। और फिर से दोस्तों आप सभी के बीच आज लेटेस्ट अपडेट के साथ में इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे नई शिक्षक भर्ती के शासन आदेश को लेकर, साथ ही यूपी टेट 2020 से पहले नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि शासन की तरफ से अनुमति मिल चुकी है। उनहत्तर हज़ार में चयनित होकर भी अभ्यर्थी बाहर हो जाएंगे। थर्ड काउंसलिंग छात्रों के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही उनहत्तर हज़ार सीट जोड़ने पर सचिव की तरफ से जानकारी दी गई है। वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया है TET T twenty daily test series top educators के द्वारा, जिसमें सीडीपी, इंग्लिश, हिंदी और अदर सब्जेक्ट के जो टेस्ट हैं वो आपको देखने के लिए मिलेंगे। टेस्ट हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। साथ ही करंट अफेयर का एनालिसिस भी आप सभी को मिलेगा टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। एक दिसंबर से लेकर इकतीस दिसंबर तक आप इसे अटेम्प्ट कर सकते हैं शाम छह बजे से। ज़्यादा जानकारी की लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल free.
India largest learning platform Unacademy आपके लिए लेकर आया है।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आए rapid revision series on CET paper one के लिए चार दिसंबर से आठ दिसंबर तक, जिसमें आपको मिलेंगी फ्री क्लासेस ईवीएस के लिए, संस्कृत, हिंदी, मैथमेटिक्स, इंग्लिश, साथ में सीडीपी के लिए। सबकी टाइमिंग आप सभी के सामने दी गई है। इन सभी क्लासेस को आप एक्सेस कर सकते हैं अनअकैडमी पर, वो भी बिल्कुल फ्री। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है।
अगर आप टीईटी की प्रिपरेशन करें तो अनअकैडमी लेकर आया mega quiz series for MP TET, जिसमें आपको मिलेंगी फ्री लाइव क्लासेस अनअकैडमी पर आठ दिसंबर से दस दिसंबर तक। लाइव क्लासेस का शेड्यूल आपके सामने दिया गया है, नौ बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे से। इन सभी लाइव क्लासेस को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अनअकैडमी पर, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। आज ही एनरोल करें, वो भी बिल्कुल फ्री।
अनअकैडमी पर प्लस सब्सक्रिप्शन लेकर आप अनलॉक कर सकते हैं बहुत सारे फीचर्स को, घर से बैठकर लाइव पढ़ सकते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस कर सकते हैं सभी कोर्सेज पर, प्रैक्टिस टेस्ट अटेम्प्ट करने का मौका मिलेगा। साथ ही जो बैच कोर्सेज होंगे उनको भी एक्सेस कर सकते हैं, मेंटरशिप एंड गाइडेंस भी मिलेगी, साथ ही एग्जॉस्टिव कवरेज होगी सभी सिलेबस पर, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन भी होगा, साथ ही लाइव टेस्ट आप सभी अटेम्प्ट कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा पीडीएफ फॉर्मेट में। आज ही एनरोल करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। टीईटी के लिए आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, one month, three month, six month और ट्वेल्व मंथ की, ONLINE ADDA के रेफरल कोड के साथ आपको मिलेगा टेन परसेंट का डिस्काउंट। सभी कोर्सेज के लिए एक ही सब्सक्रिप्शन काफी है। आज ही सब्सक्रिप्शन लें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन।
तो जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रदेश सरकार की तरफ से समय समय पर आपके सामने जो जानकारी हैं वो दी जाती हैं, जिसके क्रम में कहा जाता है कि आगामी समय के अंदर जो नई शिक्षक भर्तियां या फिर जो नई भर्तियां वो आपको देखने के लिए मिलेंगी। ऐसे में सरकार की तरफ से शासन आदेश भी यहाँ पे जारी किया गया है, जिसके क्रम में सभी रिक्त पदों को हंड्रेड परसेंट अधियाचन भेजते हुए भरने के जो आदेश हैं वो दिए गए हैं। हालांकि जैसा कि आप सभी को पता है कि सारी जानकारी हम आपको देते तो हैं, लेकिन जो पुराने रिकॉर्ड हैं वो भी आपको बता देते हैं कि सरकार ने पहले भी कहा था कि तीन महीने के अंदर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी जाए और छः महीने में नियुक्ति पत्र दे दिए जाएं, लेकिन उस बयान को लगभग चार से पाँच महीने हो चुके हैं, अभी तक कोई भी नई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। एक जारी हुआ था जो कि निरस्त हो चुका है, जिसकी हम बात करें TGT-PGT के बारे में। ऐसे में विज्ञापन कब आएगा, पंद्रह तारीख के बाद आने की संभावना है, जो कि आपको पहले बता दिया गया है। लेकिन ऐसे में नए शासना आदेश के बाद अभ्यर्थियों के मन में एक बार फिर से जो उम्मीद है वो जग गई है।
क्योंकि यहाँ पे सरकार की तरफ से बार बार दावे किए जाते हैं तो कहीं ना कहीं आगामी समय के अंदर आप सभी को पता है कि चुनावी माहौल है और चुनावी वर्ष भी है, इससे आगामी समय में भर्तियों के रास्ते तो खुलेंगे, कहीं ना कहीं प्रतियोगी छात्रों के फायदे होंगे, चुनाव का जो भी होगा वो आप सभी को पता चलेगा।
क्योंकि
क्योंकि इसके अंदर भी जानकारी दी गई कि जो मामले पहले से लंबित हैं उनको क्लियर करते हुए नई भर्तियों के बारे में जानकारी दी गई है। अब ऐसे में आप सभी को पता है कि प्रदेश के अंदर काफ़ी लंबे समय से नई शिक्षक भर्तियों का जो इंतजार है वो किया जा रहा है, चाहे वो टीजीटी की हो, LT Grade की हो, जूनियर की हो या फिर प्राइमरी शिक्षक भर्ती। उसी क्रम में अगर बात करें एक और शिक्षक भर्ती के बारे में जो कि आपको यूपीटीईटी 2020 से पहले देखने के लिए मिलने वाली है। अगर हम बात करें यूपीटीईटी के शेड्यूल के बारे में, फरवरी में आपका यूपीटीईटी देखने के लिए मिलेगा। मतलब ये है कि यूपीटीईटी का जो आयोजन है वो फरवरी के अंतिम सप्ताह के अंदर हो सकता है और अगर आवेदन डिले हुए तो एक दो हफ्ता आगे भी बढ़ सकता है, मतलब कि मार्च के पहले सप्ताह में भी जा सकता है। ऐसी भी संभावनाएं देखने के लिए मिल रही हैं। शासन की तरफ से पहले ही अनुमति दी जा चुकी है। पंद्रह दिसंबर के बाद में यहाँ से जो आवेदन है वो ले लिए जाएंगे, उम्मीदें ऐसी भी बन रही हैं। अब ऐसे में इंतजार है शासन आदेश का, जैसी विज्ञप्ति जारी होगी आप सभी को बता दी जाएगी। तो ये तो बात होती है यूपीटीईटी के बारे में, लेकिन उससे पहले भी एक नई शिक्षक भर्ती आपको देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि आप सभी को पता है कि यूपीटीईटी सिर्फ प्राइमरी और जूनियर शिक्षक भर्ती के लिए आवश्यक है। तो ऐसे में जो लोग प्राइमरी जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं वो लोग यहाँ पे यूपीटीईटी के लिए आवेदन कर पाएंगे। लेकिन ऐसे में अगर हम बात करें नई शिक्षक भर्ती के बारे में, तो यहाँ पे भी आप सभी के सामने आ जाता है यूपी में फरवरी 2021 से पहले नई शिक्षक भर्ती शुरू होने के आसार हैं।
वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दिया करें।
वजह क्या है आप सभी जानते हैं। उत्तर प्रदेश में सरकारी माध्यमिक हाई स्कूल इंटर कॉलेज में LT Grade दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती शुरू होने के बाद अगली भर्ती शुरू होगी, जैसा कि आप सभी यहाँ देख पा रहे हैं, मतलब पूरी होने के बाद में जो अगली भर्ती है वो शुरू हो जाएगी। शासन ने माध्यमिक शिक्षा निदेशक की अगली भर्ती के संबंध में तैयारी करने के जो निर्देश हैं वो दे दिए गए हैं। वर्तमान में अधियाचन मतलब कि रिक्त पदों का जो ब्यौरा है उसके बारे में जानकारी मांगी जा रही है। फरवरी 2021 से पहले नई शिक्षक भर्ती शुरू होने के जो आसार हैं वो आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। जैसा कि आप यहाँ पे भी देख सकते हैं उनतीस जुलाई 2018 को जैसा कि आपको बताएं दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर LT Grade शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिली थी, लेकिन ऐसे में अभी वो प्रक्रिया है पूरे तरीके से संपन्न नहीं हो पाई। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से सामाजिक विज्ञान महिला अभ्यर्थियों का जो रिजल्ट है वो घोषित किया गया था, उसके बाद से सत्रह दिसंबर तक चलेगा उनका अभिलेखों का सत्यापन। उसी क्रम में यहाँ पे जो ऐसे अभ्यर्थी रह गए वो आगामी समय में सत्यापन भी करा पाएंगे। लेकिन जो पुरानी LT Grade की शिक्षक भर्ती वो सत्रह फरवरी तक सत्यापन की जो प्रक्रिया पूरे तरीके समाप्त हो जाएगी। उसके बाद में LT Grade के रिक्त पदों का जो अधियाचन है वो यहाँ पे आप सभी के कंप्लीट करते हुए नई शिक्षक भर्ती आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। आयोग के सूत्रों के अनुसार नवंबर में LT Grade के सात सौ उनतीस पदों की सूचना मिली है। विभाग LT Grade की प्रवक्ता दोनों भर्ती के लिए अधियाचन भेजने के लिए तैयारी कर रहा है।
दस हज़ार पदों के रिक्त होने का जो अनुमान है वो लगाया जा रहा है। तो LT Grade के लगभग अगर बात करें दस हज़ार सात सौ अड़सठ शिक्षक भर्ती पूरी होने के बाद में दस हज़ार रिक्त पद रहने के अनुमान के आधार पर अगर देखा जाए तो लगभग तकरीबन आप सभी नीचे देख पाए छः हज़ार रिक्त पदों की सूचना मिल चुकी है। तो आगामी समय के अंदर आपको एक दस हज़ार की भर्ती देखने के लिए मिलेगी जो कि LT Grade की होगी और उम्मीदें ऐसी हैं कि यूपी टीईटी से पहले ही आप सभी के सामने आ जाएगी। तो ऐसे में जो भी अभ्यर्थी LT Grade का इंतजार कर रहे हैं, पिछली बार जो अभ्यर्थी रह गए थे वो इस बार के लिए आवेदन कर पाएंगे। LT Grade को लेकर एक अलग से स्पेशल वीडियो बना दिया जाएगा अगर आप लोग कहेंगे तो। तो ऐसे में यूपी टीईटी से पहले आने की संभावना बन रही है LT Grade शिक्षक भर्ती की। पहले से TGT-PGT भर्ती भी निकली हुई है, जिसके भी दोबारा जो विज्ञापन है वो आने की संभावना जल्द बनती हुई दिखाई दे रही है। तो ये तो बात हो जाती है नई शिक्षक भर्ती के बारे में। वहीं दूसरी तरफ इसके अलावा प्राइमरी जूनियर शिक्षक भर्ती जो होगी वो आपको यूपी टीईटी के बाद ही देखने के लिए मिल पाएगी। वहीं दूसरी तरफ बात करें उनहत्तर हज़ार से चयनित होकर भी जो अभ्यर्थी हैं वो बाहर हो जाएंगे। मामला क्या है आप सभी जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार के अंदर त्रुटि सुधार का जो मौका है वो दिया गया है। अब ऐसे में जिन अभ्यर्थियों को मौका मिल चुका है, छोटी मोटी गलतियां थी उनके आधार पर कहा गया है। कुछ अभ्यर्थी जो प्राप्तांक पूर्णांक वाले थे उनको भी मिल गया है, जिन्होंने जिनके ज़्यादा थे लेकिन वास्तविक में उन्होंने कम लिख दिए तो उनको भी शासना आदेश के आधार पर जो राहत है वो मिल चुकी है। लेकिन कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जिनकी छोटी छोटी गलतियाँ भी कह सकते हैं या फिर बड़ी गलती दिखाई दे रही है, जैसा कि मेल की जगह फीमेल लिख दिया है तो यहाँ पे उनके लिए समस्या है। मदर फादर की नेम ही पूरे तरीके से गलत है तो उनके लिए समस्या है। समस्या इन द सेंस कि उनको यहाँ से बाहर कर दिया गया है। ठीक है, मामले और भी आपको देखने के लिए मिले हैं जिनके प्राप्तांक ज़्यादा भर गए हैं लेकिन वास्तविक में उनकी कम है, तो उनको भी यहाँ से बाहर का जो मामला है वो देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में आप सभी नीचे देखने के लिए मिलेगा। अगर बात करें यह खबर उन लाखों प्रतियोगियों के लिए जो दिन रात मेहनत करके सफलता की सीढ़ियां चढ़ते हैं लेकिन मंजिल पे पहुंचने के ठीक पहले फिसल जाते हैं। कानपुर की आराधना शुक्ला की अगर बात की जाए, साथ में और भी अभ्यर्थियों के नाम है वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में ये हुआ, सभी ने हाई स्कूल इंटर स्नातक प्रशिक्षण के साथ ही शिक्षक भर्ती की प्रतियोगी परीक्षा उम्दा अंकों से पास कर ली, लेकिन अगर बात करें जो उनके मिले अंकों की वेबसाइट दर्ज करने में चूक हो गई, लिहाजा चयनित होकर भी अब वह अभ्यर्थी बनकर रह गए। मतलब ये है कि उनको यहाँ पर शिक्षक बनने के कहीं ना कहीं लास्ट स्टेज पे आकर बाहर कर दिया गया है, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि आवेदन में की गई गलतियाँ बहुत ज़्यादा दुखदाई होती हैं। और कहीं ना कहीं मैं एक बात फिर से कहना चाहूँगा कि हमारे देश के अंदर किसी भर्ती के जब आवेदन लिए जाते हैं तो इनकी वेबसाइटें काम नहीं करती हैं। ये भी एक समस्या का विषय है। रात को बारह बारह एक एक बजे जगकर अभ्यर्थी आवेदन करते हैं और स्वयं मैंने भी ऐसा किया है, तो इसको कहीं ना कहीं सुधार करने की आवश्यकता भी है। तो उसी क्रम में नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल भी रहा है। इन सभी प्रतियोगियों मिले कुल अंकों की वेबसाइट पर महज एक अंक अधिक दर्ज कर दिया गया है। वेबसाइट पर दर्ज एक अंक अधिक उनकी पूरी मेहनत पर पानी फेर दिया है। शासन ने ऐसे अभ्यर्थी को त्रुटि सुधार के लिए चार दिसंबर को जो आदेश है वो जारी किया था, इन्हें राहत नहीं दी जा रही है। उसी क्रम में अगर बात करें शासन आदेश में कहा गया जिन अभ्यर्थियों के प्राप्तांक अधिक हैं और पूर्णांक क्रम में भर दिया है तो उनका यहाँ से जो चयन है वो निरस्त कर दिया जाएगा। तो ऐसे में कई ऐसे अभ्यर्थियों को पास होने के बाद भी इस भर्ती से जो बाहर का रास्ता है वो देखना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं दुखदाई उन सभी अभ्यर्थियों के लिए है कि छोटी छोटी गलतियाँ काफ़ी बड़ी दिखाई दे रही हैं। तो ऐसे में ये तो बात हो जाती है उन अभ्यर्थियों के बारे में। हालांकि सुधार का मौका दिया जा सकता था, लेकिन सरकार ने जो शासन आदेश दिया उसके अंदर बहुत सारी राहतें दी हैं और कुछ अभ्यर्थियों को यहाँ पर निरस्त करने का जो आदेश है वो भी देखने के लिए मिला है। लेकिन अगर बात करें मानवीय त्रुटि के चलते उन अभ्यर्थियों को आज काउंसलिंग भी देखने के लिए मिलेगी। नौ, दस, ग्यारह को काउंसलिंग होने वाली है और बारह तारीख को नियुक्ति पत्र निर्गत कर दिए जाएंगे जो कि उन अभ्यर्थियों के होंगे। वहीं दूसरी तरफ बात करें थर्ड काउंसलिंग को लेकर, लगभग हर एक वीडियो के नीचे थर्ड काउंसलिंग वाले अभ्यर्थी कमेंट करते हुए दिखाई देते हैं। बार बार अपने गुणांक को लेकर परेशान है। बहुत सारे अभ्यर्थी तो अभी इसी चीज़ को लेकर परेशान है कि थर्ड काउंसलिंग होगी कि नहीं होगी। तो चलिए मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा। वैसे तो हमारी तरफ से लगातार आपको कहा गया कि थर्ड काउंसलिंग हंड्रेड परसेंट होगी, उसी क्रम में आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा अनंतिम चरण में पहुंची उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। अनंतिम और अंतिम में बस यही फ़र्क है कि अंतिम से एक पहले उसको अनंतिम ही कहा जाता है, चाहे वो चार पांच पहले क्यों ना हो तब भी उसको अनंतिम कहा जाता है। मतलब ये है कि अनंतिम चरण में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पहुंच चुकी है, लेकिन अंतिम चरण में अभी नहीं पहुंची है और अंतिम चरण जब तक नहीं होगा जब तक एक एक सीटें यहाँ से भर नहीं जाएंगी। मतलब ये है कि थर्ड काउंसलिंग छात्रों के लिए खुशखबरी है, पॉजिटिव है ये। शासन स्तर पर इसको लेकर चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं। बारह तारीख के बाद में पदों की संख्या भी आप सभी को बता दी जाएगी कि कितने पद यहाँ पे खाली रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे सभी अभ्यर्थियों को बुलाया गया है, चाहे वो इकतीस हज़ार के तीन हज़ार अभ्यर्थियों में से कोई भी जाना चाह। इसके अलावा जो सैंतीस हज़ार के अंदर भी अभ्यर्थी रह गए थे वो भी यहाँ पे जाकर अपनी जो काउंसलिंग है वो करवा सकते हैं। उसी क्रम में जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिली। शिक्षक भर्ती अब अनंतिम चरण में आ चुकी है, तो उसी क्रम में आगामी समय के अंदर जो वंचित अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पर जो काउंसलिंग जाकर करवा सकते हैं। बारह तारीख को नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे। ऐसे में जो थर्ड काउंसलिंग का इंतजार कर रहे हैं अभ्यर्थी, बारह तारीख के बाद में पदों की जो घोषणा है वो आपको देखने के लिए मिलेगी। हालांकि शासन स्तर से जब तक आदेश नहीं आएगा तब तक थर्ड काउंसलिंग शुरू नहीं करवाई जाएगी। मतलब ये है कि शासन आदेश जारी होने के बाद में थर्ड काउंसलिंग का जो रास्ता है वो खुल जाएगा। तो तीन से चार दिन और इंतजार कर लीजिए अपने गुणांकों को लेकर, साथ में सीटों की संख्या को लेकर। तो ऐसे में ये बात हो जाती है दोस्तों थर्ड काउंसलिंग के बारे में, जल्द आप लोगों को यहाँ से जो राहत है वो मिल जाएगी। वहीं दूसरी तरफ आप सभी को पता है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर सीट जोड़ने के लिए लगातार जो प्रदर्शन है वो जारी था प्रयागराज में, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को पहले दे दी थी।
अब ऐसे में कल वो धरना प्रदर्शन यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। अभ्यर्थियों के माध्यम से जो जानकारी मिली उसके आधार पर उन्होंने बताया, सचिव जी की तरफ से स्पष्टीकरण दिया गया है कि जो अभ्यर्थी थर्ड काउंसलिंग का इंतजार कर रहे हैं उसमें ग्यारह सौ तैंतीस सीटों को जोड़कर आपको थर्ड काउंसलिंग देखने के लिए मिल जाएगी। मतलब जानकारी ये निकल कर के आ रही है कि फिलहाल अभी इनको नहीं जोड़ा जाएगा सड़सठ या आठ सौ सड़सठ में, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। ग्यारह सौ तैंतीस सीटों को जो जोड़ा जाएगा वो थर्ड काउंसलिंग के अंदर जोड़ा जाएगा, ऐसा अभ्यर्थियों के माध्यम से जानकारी निकली है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बात की जाए अभ्यर्थियों के बारे में, अभ्यर्थियों की तरफ से ये भी बताया गया है कि फिर भी वो कंटेम्प्ट कोर्ट फाइल करेंगे। मतलब ये है कि कोर्ट की तरफ से जो आदेश है वो दिया गया था सीटों को जोड़ने के लिए, अगर सरकार बाद में इस आश्वासन को भूल जाती है तो कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के पास में दूसरा जो रास्ता है वो खुला हुआ है। तो ऐसे में जल्द अभ्यर्थी यहाँ पे हाई कोर्ट के अंदर कंटेम्प्ट फाइल करके अपनी जो मांगे हैं वो रखेंगे और कोर्ट से कहीं ना कहीं आदेश निकलवाने का जो प्रयास है वो किया जाएगा, जो कि सीट जोड़ने के संबंध में होगा। बाकी जो भी जैसी भी जानकारी निकलेगी लगातार आप सभी को ONLINE ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से मिलती रहेगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.